So hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. I hope आपने आज अच्छा खासा प्रॉफिट किया होगा, ठीक है। Nifty bank Nifty दोनों लास्ट में ना एक मोमेंटम आपको दिया होगा। अगर मैं आपको चार्ट दिखाऊं bank Nifty का, तो bank Nifty यहाँ से जो मूव किया ना, यहाँ से निकलने के बाद जो मूव किया, इसमें और इसमें आपको एक अच्छा खासा दोनों तरफ मोमेंटम मिला होगा, ठीक है। तो मैं भी अगर दिखाऊं तो मैं कॉल तरफ सुबह से बैठा था, मैं जब भी ग्रुप में ट्रेड दिया तो कॉल की तरफ ही दिया था। हमारा एक एसएल भी गया था, लेकिन फिर भी हमने अप्रोक्स 200 प्लस पॉइंट हमने निकाल लिया मार्केट से, ठीक है। तो कैसे निकाला मैं सब कुछ दिखाने वाला हूँ और साथ में बात करने वाला हूँ कि कल मार्केट कैसा हो सकता है, ठीक है। कल मार्केट गैप अप होगा, गैप डाउन होगा, फ्लैट ओपन होगा, जो भी ओपन होगा हम लोग कैसे ट्रेड करेंगे, तो सब कुछ सीखने वाले, इसलिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और अगर आप चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन दबा लें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। देखिए ये नौ उन्नीस का है, मैं नौ पंद्रह में वॉच लिस्ट में पहले ऐड करा दिया था बयालीस हज़ार पाँच सौ सी, बयालीस हज़ार आठ सौ पी का, ठीक है। नौ उन्नीस का है, मैंने ये दे दिया कि यहाँ मार्केट ने पहले रेसिस्टेंस लिया था, ठीक है। एक बार मैं इसे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। देखिए कितने बार मार्केट ने रेसिस्टेंस लिया, ये वन आवर का चार्ट है, ठीक है। तो जितना हायर टाइम फ्रेम रहता है ना उतना ज़्यादा वैलिडिटी बढ़ जाता है, ठीक है। और ये अपना क्या है, ये ब्लू लाइन जो आपको दिख रहा है ये है प्रीवियस वीक हाई, ठीक है, और ये है आर वन, ठीक है। तो previous week high R one को अपन एक जोन मानते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर इसके ऊपर मार्केट जाएगा, मतलब बयालीस हज़ार सात सौ अट्ठारह के ऊपर मार्केट जाएगा, तब हमें एक अच्छा खासा बुलिश मूव दिखेगा, ऐसा माना जाता है। और इससे नीचे आएगा तो फिर कहाँ तक आ सकता है, CPR तक, ठीक है। इतना आपको समझ में आ रहा होगा। अब आपको क्या समझना है, अब आपको ये चीज़ समझना है कि हमने क्या बताया कि यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। तो जब भी मार्केट नीचे आएगा तो हमें कॉल बाई करना है, ठीक है। तो हमने भी ग्रुप में कॉल बाई का अपडेट दिया था, ठीक है। आप देख रहे हो दो सौ पाँच पे हमने बाई दिया था और मार्केट का प्राइस उस टाइम वन नाइन्टी सिक्स चल रहा था और हमने टू फोर्टी फोर उसमें निकाला, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आप लोगों को पता है कि मार्केट कितना ज़्यादा साइडवे हो गया, तो हमने दो सौ चालीस पे बाई दिया बहुत देर के बाद, ठीक है। एक मिनट के बाद समझिए कि दो सौ पचास गया, उसके बाद मार्केट इधर उधर घूमते रह गया, ज़्यादा हमें प्रॉफिट भी नहीं दिया, लॉस भी नहीं गया, तो मैं एग्जिट करवा दिया, ठीक है। उसके बाद थर्ड ट्रेड हमारा शायद जो गया था वो शायद एस एल हिट हुआ था। उसके बाद मैं एक ग्राफ डाला था, ठीक है। आप चार्ट को देखो और समझो। Nifty का चार्ट यहाँ पे रेसिस्टेंस था, bank Nifty का चार्ट यहाँ पे सपोर्ट था। आज पूरे दिन मार्केट इसके नीचे नहीं गया था, ठीक है। लास्ट में जो गिरा तो इधर आया, लेकिन पूरे दिन मार्केट इधर नहीं गया था। अगर मैं आपको दिखाऊं ये कैसे वर्क किया, देखिए। इसके बाद मैंने ये चार्ट भेजा, उसके बाद हमने एंट्री दिया 245 पे, ठीक है। 245 पे हमने रे एंट्री के लिए बोला और ये 245 कहाँ तक गया, 395, ठीक है। तो हमारा एंट्री प्राइस क्या हुआ, entry equal to 245, exit equal to 295, ठीक है।
तो इतना बड़ा अगर आपको भी प्रॉफिट करना है, आपको भी अगर कंसिस्टेंस प्रॉफिट करना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। आपको CPR के कोर्स भी मिलेगा और साथ में Live webinar होगा, उसमें मैं सिखा भी दूंगा, ठीक है, कि कैसे अपन CPR के ऊपर ट्रेड कर सकते हैं। चलिए अब मैं बताता हूँ कि कल Nifty bank Nifty कैसे ट्रेड कर सकता है। सबसे पहले आपके पास bank Nifty का चार्ट है पाँच मिनट का, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले हायर टाइम फ्रेम पे चलना है, ठीक है। तो वन डे का टाइम फ्रेम पे अपन आएंगे। वन डे का टाइम फ्रेम पे आने के बाद हमें क्या समझ में आता है कि ये जो लेवल है ना अपना, यहाँ पे मार्केट बहुत दिन से फंसा हुआ था। आज मार्केट ने ब्रेक किया और ब्रेक करते ही मार्केट ने डोजी बना दिया, ठीक है, डोजी कैंडल बना दिया। अब डोजी का रूल आपको पता है कि हाई ब्रेक होगा ऊपर मोमेंटम, लो ब्रेक होगा नीचे मोमेंटम। लेकिन यहाँ पे पॉसिबल किस साइड का मोमेंटम ज़्यादा है हमें वो देखना है। देखिए जब भी मार्केट are one में रहता है ना, मंथली CPR का आर वन के ऊपर मार्केट रहेगा तो मार्केट हाईली बुलिश रहता है, ठीक है, हाईली बुलिश मार्केट रहेगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपको देखना है तो आप क्या देखो, ट्वेंटी मूविंग एवरेज को भी देखो, ये बहुत ज़्यादा दूर है ट्वेंटी मूविंग एवरेज से, ठीक है। तो क्या होता है, या तो मूविंग एवरेज कैंडल के पास आता है या तो कैंडल है कैंडल मूविंग एवरेज के पास आता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत दिन मार्केट क्या हुआ, यहाँ दिन बहुत दिन मार्केट कंसोलिडेट किया तो मार्केट धीरे धीरे करके ये ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर आया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रुका हुआ। अब क्या हो सकता है, इसके लिए आपको क्या करना, वन आवर के टाइम फ्रेम में चलना, आपको धीरे धीरे करके लेवल नीचे आना ताकि आपको समझ में आ जाए। अब देखिए ये रेसिस्टेंस था, आज ये लिया सपोर्ट, और ये जो जोन है इसको क्या अपन बोलेंगे, प्रीवियस वीक हाई are one, ठीक है। तो प्रीवियस वीक हाई are one जो अपना जोन है इसके ऊपर मार्केट गया लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, ठीक है। बयालीस हज़ार आठ सौ के पास से मार्केट क्या हुआ, एक बहुत बड़ा रिजेक्शन आया और मार्केट बीच में ही आ गया। अब देखिए आप केस समझने की कोशिश कीजिए, ये जो लेवल है, ये लेवल कौन सा है, प्रीवियस वीक हाई और R one. Previous week high R one में आज बहुत दिन बहुत देर तक मार्केट साइडवे रहा, प्रीमियम डिके करते रहा और फिर से मार्केट ने क्लोज वहीं पे कर दिया। तो आपको समझ में आ रहा है कि अगर फिर से मार्केट कल इसी जोन में ओपन होता है तो फिर से मार्केट कल टाइम पास करेगा, आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है, कि अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होता है यहीं पे तो मार्केट टाइम पास करेगा, कभी ऊपर जाने की कोशिश कभी नीचे जाने की कोशिश, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब दूसरा चीज़ कि अगर मार्केट कल फोर टू सिक्स टू टू के नीचे क्लोज करता है, ठीक है, अगर पाँच मिनट या फिर पंद्रह मिनट के कैंडल इस लेवल के नीचे क्लोज करता है तो मार्केट चांस है कि डेलो तक आएगा, और डेलो अगर क्रॉस कर दिया मार्केट, ठीक है, अगर मार्केट ने डेलो क्रॉस कर दिया उसके बाद क्या होगा, ये गैप फिल होगा, ठीक है। गैप फिल होने के बाद क्या होगा कि मार्केट ट्राई करेगा ट्वेंटी मूविंग एवरेज पास आने के लिए, ठीक है। अब अपन चलते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। आपको धीरे धीरे करना है ना, सबसे पहले वन डे, उसके बाद वन आवर, उसके बाद पाँच मिनट, ऐसे करके आपको चार्ट देखना, आपको समझ में आ जाएगा। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मैं केस बताया, अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होगा तो टाइम पास क्यों करेगा, आपको ये समझना है। ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर है, मैं क्या बोला कि कैंडल को डायरेक्शन में अगर मूव करना है तो मूविंग एवरेज को साथ देना पड़ेगा, या फिर आप ये बोल लो कि अगर मूविंग एवरेज जिस तरफ रहेगा उस तरफ अगर कैंडल रहेगा तब ज़्यादा मोमेंटम आ सकता है। तो अगर आप मूविंग एवरेज यहाँ देख रहे हो, twenty moving average, twenty simple moving average ऊपर है, फिफ्टी नीचे है, तो जब मार्केट को नीचे जाना होगा ना तो ट्वेंटी को नीचे आना होगा और ये फिफ्टी को इधर जाना होगा, उसके बाद ये नीचे आएगा, यहाँ से रिट्रेस करेगा, यहाँ से रेजिस्टेंस लेगा और ये फिर मार्केट डेलो तक आएगा, ठीक है। तो ऐसा मूवमेंट, ऐसा पैटर्न बनना चाहिए, तब मार्केट में ज़्यादा मोमेंटम आएगा, नहीं तो फिर से ये मार्केट यहाँ पे साइड वे रहेगा, ठीक है, और तब तक ट्वेंटी मूविंग एवरेज नीचे आएगा, उसके बाद ये नीचे ऐसे करके आएगा। ये पैटर्न हंड्रेड परसेंट कल बनेगा, आप लोग ध्यान रखना अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया तो, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ गैप, गैप डाउन का। अगर मार्केट गैप डाउन हुआ इस जोन में, ठीक है, मतलब ये जोन क्या है, प्रीवियस डे लो और एस वन, तो previous day low S one zone open होने के बाद मार्केट आज क्या हुआ, वन वे ऊपर चला गया, ठीक है। तो कल भी आपको एक नीचे का सपोर्ट दिख सकता है। और वहीं अगर मैं बात करूं कि मार्केट कल गैप अप ओपन हो जाता तो क्या होगा, तो गैप अप कल मार्केट अगर ओपन होता है, ठीक है, तो ये क्या होगा, यहाँ पे फिर से सपोर्ट लेगा, ठीक है, ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर, तो आपका क्या होगा, एसएल छोटा हो जाएगा और यहाँ पे आपको टारगेट अच्छा खासा दिख सकता है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आएगा सारा लेवल। तो अगर आपको जीरो तो हीरो ट्रेड करना है, zero hero ट्रेड करना तो आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। पेड वाले ग्रुप में भी, फ्री वाले ग्रुप में भी मैं वहाँ पे अपडेट कर दूंगा कैसे अपन ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ Nifty के बारे में कि Nifty अपन कल कैसे देख सकते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ डे टाइम फ्रेम का, ठीक है, तो डे टाइम फ्रेम अगर आप देखोगे तो यहाँ से मार्केट को कल सपोर्ट मिला था और आज मार्केट इधर कहीं क्लोज किया, ठीक है। अब ये क्या है, मंथली आर वन के नीचे है, मतलब ये ज़्यादा बुलिश अभी है नहीं, ठीक है। अब आते हैं वन, वन आवर का टाइम फ्रेम पे। आपको अब ये चीज़ समझना है जो अभी मैं मूविंग एवरेज का लॉजिक समझा रहा था। देखिए मूविंग एवरेज ट्वेंटी नीचे था, ठीक है, ये ट्वेंटी मूविंग एवरेज है ग्रीन, फिफ्टी मूविंग एवरेज है रेड। मार्केट यहाँ ओपन हुआ, ठीक है, मार्केट नीचे आया, मार्केट इतना दूर में कुछ नहीं किया, बस मार्केट टाइम पास करता रहा, ठीक है। फिर से मार्केट ऊपर जाने की कोशिश किया और यहाँ से CPR से फिर से मार्केट को रिजेक्शन मिला और मार्केट फिर से नीचे आ गया। तो ये क्यों हो रहा था, मार्केट यहाँ से ऊपर क्यों नहीं जा पाया? रीज़न क्या है कि ट्वेंटी मूविंग एवरेज नीचे है, ठीक है। अगर यहाँ फिफ्टी के पास रहता ना, तो जहाँ फिफ्टी अगर वहाँ ट्वेंटी रहता, जहाँ ट्वेंटी अगर वहाँ पे फिफ्टी रहता, तो यहाँ पे सपोर्ट लेकर डे हाई को बैंक सॉरी Nifty अगर आज ब्रेक कर देता तो ये CPR के ऊपर आ जाता, तो फिर से आज ये बुलिश बन जाता। लेकिन अगर आप अभी पैटर्न देखोगे तो आपको ये क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ से जो मार्केट रेसिस्टेंस ले रहा था ना वो अभी तक कंटिन्यू है, ठीक है, और ये वाला लेवल कंटिन्यू चल रहा है, ठीक है। तो ये लेवल आपको पता है कि अगर ये किधर भी निकलेगा तो आपको मोमेंटम देगा। अब कौन सा साइड का ज़्यादा मोमेंटम का आप देख सकते हो, आप देखो एक रेसिस्टेंस, दो रेसिस्टेंस, बहुत सारा रेसिस्टेंस यहाँ पे है, ठीक है, ट्वेंटी मूविंग एवरेज नीचे अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है और ये लेवल से निकल जाता है, मतलब कि गैप डाउन ओपन होकर one eight one nine five इसके नीचे अगर मार्केट मूव करने लगता है तो आप एक बड़ा टारगेट नीचे के लिए देख सकते हो, ठीक है। और अगर गैप अप ओपन हुआ तो इस लेवल के ऊपर ओपन होना पड़ेगा और यहाँ पे सस्टेन करना पड़ेगा दस पंद्रह मिनट, उसके बाद मार्केट यहाँ तक, उसके बाद मार्केट यहाँ तक जा सकता है, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें, आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.